नमस्कार दोस्तों, welcome to PK Classes। दोस्तों आज energy conservation, energy conservation means ऊर्जा संरक्षण। What is energy conservation, need of energy conservation, methods of energy conservation, energy conservation in pump, in motors, in fans and boilers. आज के वीडियो में आपके दो से तीन क्वेश्चंस की कंप्लीट जानकारी मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से एक्सप्लेन करूंगा, जिसमें Energy conservation से संबंधित आपकी यूनिट जो दी हुई है फोर्थ एंड फिफ्थ, उसमें अधिकतर आपका जो सिलेबस है वो आज के वीडियो में मैं कंप्लीट करने वाला हूं। तो दोस्तों जो भी छात्र PK Classes में फर्स्ट टाइम है, जो अभी भी PK Classes से नहीं जुड़े हैं, वह चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें एंड वीडियो को लाइक करें, जिससे दोस्तों आपके प्रैक्टिकल वाइवा से संबंधित क्वेश्चंस का वीडियो आपको समय से मिल सके। तो सबसे पहले Energy conservation kya hai, आप लोगों ने अभी तक काफी स्टडी कर ली होगी, फिर भी आपको एक ओवरव्यू के एक बार आप वीडियो देखते हैं तो आप अपने एग्जाम में बहुत ही आसानी से अपने आंसर्स को दे पाएंगे। तो Energy conservation का मतलब क्या है? Energy conservation जो है यह एक ऐसी प्रक्रिया, प्रोसेस होती है जिसमें हम एनर्जी कंजप्शन को रिड्यूस करते हैं, मतलब कम करते हैं। तो energy conservation is the process of reducing the consumption of energy by all the living organism. जितने भी हमारे अर्थ सरफेस पर लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं या जितने भी हमारे इक्विपमेंट्स हैं, लोग हैं, इन सभी के द्वारा एनर्जी कंजप्शन को, एनर्जी की खपत को कम करना ही Energy conservation है। Energy is conserved to reduce the cost of consumption and to preserve the limited existing source resources of energy for future. यदि हम ऊर्जा को संरक्षित कर लेंगे, एनर्जी को यदि हम संरक्षित करते हैं, तो इससे हमारी जो एनर्जी कंजप्शन की जो कॉस्ट है उसको हम कम कर सकते हैं। साथ ही हम अपने भविष्य के लिए एनर्जी को क्या कर सकते हैं, संरक्षित कर सकते हैं। ठीक, नाउ एनर्जी भी can be conserved by using energy efficient devices and other methods. Energy को हम एनर्जी एफिशिएंट डिवाइसेस का उपयोग करके भी कंजर्व कर सकते हैं, डिफरेंट मेथड का यूटिलाइजेशन करके भी हम एनर्जी को संरक्षित कर सकते हैं। तो आपको ध्यान रखना है, Energy conservation का मतलब है ऊर्जा को संरक्षित करके रखना, जिससे हमारे भविष्य के लिए ऊर्जा का खतरा ना हो, एनर्जी क्राइसिस ना हो, साथ ही दोस्तों एनर्जी की जो कॉस्ट है वो भी कम हो। सेकंड, अब बात आती है कि इसकी हमें आवश्यकता क्यों है, why need of energy conservation. तो आप जानते हैं कि जो हमारे अर्थ सरफेस पे रिसोर्सेस उपलब्ध हैं एनर्जी के, जो नेचुरल रिसोर्सेस हैं वो एक लिमिटेड अमाउंट में हैं। As a like fossil fuel, हम कोल की बात करें तो कोल्स की कोई गारंटी नहीं है कि आपकी कोल माइन से कितने समय तक कोल निकलेगा, क्योंकि ये आपका रिसोर्सेस है, आपका थर्मल पावर प्लांट का फ्यूल है, सोर्स है। तो ऐसे बहुत सारे रिसोर्सेस हैं जो कि हम डिपेंड हैं इन रिसोर्सेस पे, और ये हमारे अर्थ सरफेस पर लिमिटेड अमाउंट में उपलब्ध हैं। यदि हम इनको संरक्षित नहीं करेंगे तो भविष्य में हमको बहुत बड़ी गंभीर समस्या को फेस करना पड़ेगा। Energy conservation is process that focus on saving our natural resources, especially those resources which are available in a limited amount. Especially कौन से रिसोर्सेस जो हमारे लिमिटेड अमाउंट में उपलब्ध हैं। If we do not conserve energy and their resources, यदि हम एनर्जी और उसके रिसोर्सेस के लिए कंजर्व नहीं कर सकते हैं, नहीं करते हैं, तो then we face problem in future, और इसके कारण हम भविष्य में बहुत बड़ी प्रॉब्लम को फेस करेंगे। इसलिए हमें Energy conservation की आवश्यकता है। Now methods of energy conservation. Energy conservation की कौन-कौन सी Methods हैं? तो जैसे कि हम सिंपल सी हमारी Methods से विधि हैं जिनसे हम अपने घर में या अपने इंडस्ट्री या हर जगह पे एनर्जी को सेव कर सकते हैं, कंजर्व कर सकते हैं। First, using CFL lights. हम अपने घरों में जो बल्ब वगैरह का यूज करते हैं, इनको हटा के यदि हम सीएफएल लाइट्स का उपयोग करेंगे तो एनर्जी सेव होगी। लोअर द रूम टेम्परेचर, हम यदि अपने घरों में विंटर सीजन में रूम के टेम्परेचर को या समर सीजन में रूम के टेम्परेचर को लोअर रखेंगे तो भी एनर्जी सेव होगी। लोअर रखने का मतलब है कि जो आपकी रूम है, जैसे गर्मी है तो हम एसी या कूलर का उपयोग करते हैं। अब यदि जब हम दीवार से बनाते हैं तो दीवार से जो हमारी हीट ट्रांसफर होकर रूम के अंदर आती है, तो इसमें यदि हम एक अच्छे क्वालिटी के थर्मोस्टेट मटेरियल्स का यूज करें जिससे कम से कम हीट है जो कि बाल्स के थ्रू ट्रांसफर होके आए, तो हमारा जो रूम है, रूम ज़्यादा हीट नहीं होगा और बाहर के तापमान और हमारे रूम के अंदर के तापमान में डिफरेंस रहेगा। इसलिए हमको बहुत ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक एसी या फैन या कूलर्स की need नहीं होगी और इनकी need नहीं होगी तो हम क्या कर सकते, एनर्जी को बचा सकते। यूज मैक्सिमम डे लाइट, हमें अपने घर में, ऑफिस में, स्कूल्स, कॉलेज, इंडस्ट्रीज, हर जगह पे अधिक से अधिक जो हमारे डे की लाइट होती है, उजाला होता है हमारा दिन में, उसका उपयोग करना चाहिए। इससे भी एनर्जी हम कंजर्व कर सकते हैं। हम मालूम पड़ा कि दोपहर में ही लाइट जला देते हैं, क्योंकि हम जब भी बिल्डिंग्स का कंस्ट्रक्शन करते हैं तो हमें रोशनी के लिए पर्याप्त हमारे लिए नेचुरल जो लाइट है वो मिलना चाहिए, डे लाइट आना चाहिए, जिससे आपकी एनर्जी को सेव किया जा सके। फिक्स एयर लीक्स, अब हम बात करें एसी की समर सीजन में या इलेक्ट्रिक हीटर की विंटर सीजन में, तो यदि हमारे एयर लीक्स होंगे तो हमें एसी को ज्यादा वर्क करना पड़ेगा, क्योंकि टेम्परेचर को मेंटेन करना है। आप बार-बार गेट खोलोगे तो आपका एसी रूम को ठंडा नहीं कर पाएगा, क्योंकि बाहर की एयर आ रही जा रही। हम ठंडी के सीजन की बात करें, यदि इलेक्ट्रिक हीटर जला रहे हैं तो हीटर से यदि हम रूम हीटर को यूज कर रहे हैं तो रूम हीटर हमें ज्यादा समय तक रन करना पड़ेगा कि हमारा रूम गर्म हो या हमारे कार के अंदर का स्पेस गर्म हो। यदि एयर लीक्स होंगे तो एयर लीक्स को यदि हम रोक देते हैं तो हमारी जो एनर्जी है, एनर्जी को हम सेव कर सकते हैं। Use energy, energy efficient appliances, जितने भी हम घर में इक्विपमेंट यूज करते हैं तो हमें ऐसे इक्विपमेंट के उपयोग करने की आवश्यकता है जो कम से कम एनर्जी को कंज्यूम करें और आपका सेम वर्क परफॉर्म करें। Switch off appliances when not in use, जब हम अपने घर में मिक्सी हो गया, कूलर हो गया, प्रेस हो गया, आयरन हो गया, या जितने भी इक्विपमेंट्स हम यूज करते हैं, तो जब हम यूज नहीं करते हैं तब भी हम उनके स्विच क्या है, ऑन रखते हैं। तो यदि हम स्विच ऑफ कर दें, चाहे हमारा चार्जर क्यों ना हो, चार्जर मालूम पड़ा पूरा नाइट हम ऑन करके रखे हुए हैं जबकि मोबाइल को चार्ज कर नहीं रहे, तो ऐसे हमारी सभी डिवाइसेस को, अप्लायंसेस को यदि हम बंद करके रखें तो भी एनर्जी को सेव किया जा सकता है। अब हम बात करेंगे Energy conservation in boilers. अब दोस्तों मुझे पूरी आशा है कि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। आप वीडियो को लाइक करना नहीं भूलेंगे, साथ ही चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि यह वीडियो आपके एग्जाम को देखते हुए मैं लेकर आया हूं, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी एक दो यूनिट्स को कंप्लीट कवर करेगा। अब energy conservation in boilers, boilers के अंदर हम एनर्जी को कैसे सेव कर सकते हैं, कैसे कंजर्व कर सकते हैं, तो the energy conservation opportunities in boiler system related to combustion. Boiler से सिस्टम से संबंधित जो अवसर हैं एनर्जी को रिजर्व करने के, संरक्षित करने के, वो कहां से संबंधित हैं? कंबस्चन से, जहां हमारा फर्नेस में कोल जलता है, हीट ट्रांसफर से, अवॉइडेबल लॉसेस से, जो हीट लॉसेस होते हैं, हाई ऑक्सिलरी पावर कंजप्शन से, water quantity and air temperature, water quality and air temperature. The energy we can conserve in boilers by following methods. हम boilers के अंदर इन सभी Methods के थ्रू एनर्जी को संरक्षित कर सकते हैं। फर्स्ट है फीड वाटर प्रीहीटिंग। अब बात आती है कि जो भी हम वाटर boilers के अंदर सप्लाई करते हैं, यदि हम इसको इकोनोमाइजर का उपयोग करके प्रीहीट करके भेजते हैं तो यहाँ पे आपकी काफी मात्रा में एनर्जी को क्या किया जा सकता है, संरक्षित किया जा सकता है। क्योंकि जो आप वेस्ट हीट यूज कर रहे हो वाटर को प्रीहीट करने के लिए, उसके लिए आप अलग से कोई कोल नहीं जला रहे, वो तो आपका जो धुआं चिमनी से निकल रहा था वो गर्म था धुआं, उसी वेस्ट गैसेस को यूटिलाइज हम करेंगे, इकोनोमाइजर से पास कराएंगे और एक साइड से वाटर को पास कराएंगे तो आपका वाटर प्रीहीट हो जाएगा। मालूम पड़ा कि 10 डिग्री टेम्परेचर बढ़ गया आपके इससे, तो रेट ऑफ स्टीम जनरेशन बढ़ेगा, एफिशिएंसी बॉयलर की बढ़ेगी, लेकिन फ्यूल तो आपका सेम ही जल रहा है जितना पहले जल रहा था, हमने फ्यूल तो जला ही नहीं। सेकंड है एयर प्रीहीटिंग। जो हमारे कंबस्चन चैम्बर में एयर सप्लाई होती है, यदि इस एयर को हम प्रीहीट करें तो इसके लिए हम जैसे कि एयर प्रीहीटर का उपयोग करते हैं, जो कि आप लोग सभी पढ़ के आए हैं, थर्मल पावर प्लांट्स में भी पढ़ा होगा, बेसिक मैकेनिकल में भी आपने इसको पढ़ा है। तो एयर प्रीहीटर की हेल्प से जो हमारी कोल्ड एयर या नॉर्मल एयर बॉयलर फर्नेस में कोल के साथ बर्न होके गैसेस के फॉर्म में फ्लो होती है, यदि यही फ्रेश एयर को हम प्रीहीट कर दें वेस्ट गैसेस की सहायता से, तो एनर्जी को हम बचा सकते हैं बॉयलर से। एक्सेस एयर कंट्रोल। अब हमारा जो कंबस्चन चैम्बर होता है, कंबस्चन चैम्बर में यदि हमारी पर्याप्त मात्रा में एयर सप्लाई नहीं होती है तो कोल अच्छे से नहीं जलता है, तो फ्यूल सही से नहीं जलेगा तो हीट पर्याप्त जनरेट नहीं होगी और कोल जल जल भी जाएगा, लेकिन अच्छे से कंबस्चन ना होने के कारण हीट जो वैल्यू होगी हीटिंग वो कम होगी।
तो पर्याप्त मात्रा में सफिशिएंट एयर हमारे यदि फर्नेस के अंदर हम सप्लाई करें और इसको रेगुलेट करके रखें, मेंटेन करके, तो जो एनर्जी है, जो हमारा फ्यूल जल रहा है वो कम फ्यूल जलेगा और पर्याप्त मात्रा में हीट जनरेट करेगा स्टीम बनाने के लिए। रिड्यूसिंग हीट लॉसेस, अब हमारे जो बॉयलर पाइप होते हैं, बॉयलर सिलेंडर होता है, यदि इससे हम हीट लॉसेस को कम कर दें, इसकी जो लीकेज है इसको हम बंद कर दें, इसकी वाड़ी को हम ऐसा बनाएँ, इंसुलेटेड कर दें इनके जॉइंट्स के लिए जहाँ से हीट लीकेज होने के चांसेस हैं, तो हम एनर्जी को कंजर्व कर सकते हैं। किसके द्वारा? Boilers के द्वारा या boilers से। रिडक्शन ऑफ स्केलिंग, हम जानते हैं कि जब हमारे boilers के टिप के सराउंडिंग या टिप से जो हीट फ्लो होती है या वाटर फ्लो होता है तो हमारे टिप से इसकी स्केलिंग होती है, टिप्स पे कार्बन जम जाता है। तो इसको यदि हम समय समय पे साफ करते रहें तो हमारा हीट ट्रांसफर रेट है जो कि गड़बड़ाएगा नहीं और पर्याप्त मात्रा में हीट का यूटिलाइजेशन होगा तो एनर्जी सेव होगी। किससे? बॉयलर में। ठीक, अब बात आती है energy conservation in motor pump and fan. इसकी थ्योरी आप लोगों को मन से लिखना है, जिसका आइडिया मैं आपको दूँगा कि आपको लिखना कैसे है। Energy conservation in motor, यदि हम मोटर की बात करें तो Motors में जो Energy conservation होती है, मोटर का यूटिलाइजेशन हम जितनी रिक्वायरमेंट है उतना ही करें तो हम एनर्जी को बचा सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि मोटर हमारी दो मिनट एक्सेस चलती है, यदि पर डे दो मिनट एक्सेस चलाओगे तो आप तीन सौ पैंसठ दिन का निकाल लीजिए कितना आवर्स आपकी मोटर एक्सेस रन होगी। दूसरा, हम जितने रेटिंग या जितने पावर की मोटर की हमको need है वह उतने ही पावर की मोटर को यदि हम रेफर करेंगे तो हमारी एनर्जी जो मोटर के थ्रू वेस्ट होती है वो वेस्ट नहीं होगी। कहने का मतलब है यदि हमको सिंगल हार्स पावर या अच्छी रेटेड मोटर की आवश्यकता है तो हम उसी को लें जो एनर्जी इफिशिएंट हो। ऐसा नहीं है कि हम, हमको चाहिए है सिंगल हार्स पावर की और हम रखे हुए दस हार्स पावर की, तो एनर्जी ही वेस्ट हो रही है। एनर्जी तो आपकी बहुत ज्यादा थ्री फेज कंजप्शन होगा, three phase induction motor use कर रहे हो जहां पे हम सिंगल फेज के यूटिलाइज कर सकते थे।
Energy conservation in pump. अब पंप की बात आती है तो आप सभी जानते हैं पंप का उपयोग हम वाटर सप्लाई में करते हैं और वाटर सप्लाई में हम देखते हैं कि डेली यदि हमारा वाटर कंट्रोलिंग मीटर नहीं लगा है, यदि हमारे टैंक में, यदि हमारे जो टंकी है पानी की, तो उसमें हमारा कई बार पानी है क्योंकि ओवरफ्लो होता है, वेस्ट होता है। तो यदि हम नीचे पंप को रन कर रहे हैं और डेली हमारा पाँच मिनट पानी ओवरफ्लो हो रहा है, तो पाँच मिनट में जो आपकी एनर्जी कंज्यूम होगी, एनर्जी खपत होगी, तो तीस दिन में डेढ़ सौ मिनट कंज्यूम होगी, तो ऐसे ट्वेल्व मंथ में निकाल लो। तो ऐसे सभी लोगों के घर पे होता है। तो ये तो सिर्फ हम एक सिंगल पर्सन की बात कर रहे हैं। आप सिटी में रह रहे हो, आप सुबह सुबह जो पानी आता है मोटर को चालू करते हो, पानी को अपनी टेरेस पर टंकी में भेजते हो, तो ये रोज टंकी भरने में दो पाँच मिनट हमारा रोज वाटर ओवरफ्लो होगा, तो पाँच मिनट आपकी मोटर ज़्यादा रन होगी तो ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम होगी। और यदि इसमें आपका वाटर रेगुलेटिंग मीटर लगा है, कंट्रोलिंग मीटर लगा है, तो ऐसा कभी नहीं होगा। ऑटोमेटिक सिस्टम है कि टंकी जैसे आपकी इतनी फिल हो और अपनी पंप बंद हो जाए, तो कितना अच्छा रहेगा, कितनी सारी एनर्जी को। ऐसी हम पूरे इंडिया की बात करें तो कितने ज्यादा अमाउंट में हमारी एनर्जी है जो कि वेस्ट हो रही है, किससे, पंप से। तो हम पंप को अच्छी क्वालिटी का पंप और रेगुलेटिंग डिवाइस वाटर फ्लो की ओवरफ्लो ना होने दें, तो हम पंप से एनर्जी को कंजर्व कर सकते हैं। थर्ड है दोस्तों Energy conservation in fan. कई बार हम देखते हैं फैन, हम अपने कॉलेज की ही बात क्यों ना करें, हम क्लास से उठ के लाइब्रेरी चले जाते, पंखे चलते छोड़ देते, छोड़ते कि नहीं छोड़ते? क्लासेस में कोई भी नहीं है लेकिन क्लासेस के सभी फैन ऑन हैं। घर में हम टॉयलेट जा रहे हैं लेकिन फैन को बंद नहीं करेंगे, दस मिनट वहां पे कंज्यूम कर देंगे लेकिन फैन हमारा चलता रहेगा। This is waste energy. तो इन्हीं सबको हम कम करके हम फैन से भी, फैन की ब्लेड को मॉडिफाई करके और अच्छी क्वालिटी के फैन को यूज करें तो हम फैन से भी एनर्जी को सेव कर सकते हैं। तो this is energy conservation in fan, motors, pumps, boilers, इन सभी पे हमारा जो सिलेबस है वो कवर हो जाएगा। आपको डरना बिल्कुल नहीं है। आप सभी एक बार वीडियो रीड किए होंगे सीरियसली पूरा कंप्लीट तो आप लिख पाएंगे। Okay, thank you.